एक लड़के के एकसिडन के बाद वो उपने हस्पिटल की खिटकी से एक ब्यूटिफुल सी लड़की को देखता है देखते हुए उसने नोटिस किया कि उस लड़के ने किसी का मर्डर कर दिया है कहानी में ट्विस्ट तब आता है जब एक स्टेंजर का उसे मैसेज आने लग जाता है उसे उस मर्डर के बार में सब कुछ पता था अब आगे क्या होगा ये इस मूवी की मिस्ट्री है हेलो फ्रेंड्स आज मैं आपको 2017 की एज ओफ इनोसंस ये मिस्ट्री थिलर मूवी एक्स्प्रेंट करने वाला हूँ इसमें अलग-अलग ट्विस्ट और टर्न्स आते है तो अंतक इस वीडियो को ज़रू देखेगा अब बिना किसी दरीके एक्स्प्रेंशन स्टार्ट करते है मूवी स्टार्ट होती है और हम हमारे मेन क्यारिक्टर कैंग से इंट्रड्यूस होते है कैंग 19 येर्स का है उसे अपने बाइक पर अलग-अलग प्लेसेस पर जाना अच्छा लगता है उसका मानना है हमें लाइफ में जो भी चीज़ करनी है जो भी चीज़ चाहिए वो जल्दी से कर लेनी चाहिए बाद में हमें पच्टाना न पड़े आज भी हो कही जा रहा था तब ये अचाना से आगे की गाड़ी से एक टायर नीचे गीरा ये कैंके गाड़ी पर आ रहा था तो इस वज़े से उसका बैलन्स चला किया नीचे गीरकर उसका एक्सिडन्ट हो जाता है इसके बारे में उपने पैरेंट्स को बता कर वरी करवाना नहीं चाहता था तो अपने फ्रेंड्स को उसने कॉल किया उसके फ्रेंड्स उसे होस्पिटल में एनमिट करकर उसका बहुत खैल रखते है इन फ्रेंड्स में एक लड़की है जिसका नाम है जूली पर हम इसे जूली बुलाएंगे क्योंकि यह सारे नाम कॉंप्लिकेटर नहों जाए जूली के साथ उसका फ्रेंड्स भी था जिसका नाम था जाओ उसके फ्रेंड्स ने उसे कहा कि तुम्हें इस तरीके से इतना जादा घूमना नहीं चाहिए वो उन्हें भी वही बात बताता है कि लाइफ में कुछ भी रिग्रेट नहीं करना चाहता उसके बेड़ के पास और एक पेशेंट था इस ओल्ड मैन को टाइपटीज बीपी है वो हमेशा होस्पिटल में रहता है उन्हें मेडिसिन देने के लिए एक नर्स आई और ये ओल्ड मैन उस पर भी लाइन मारा था निकसिन में हम देखते हैं कि जूली कैंग के पास आई हुई थी एक्च्वल में उसे बहुत लाइक करती है पर कैंग को इसके बारे में पता नहीं जूली ने उसे का कि तुमें थैंक्फूल होना चाहिए कि एक मेडिकल स्टूडरंट तुमारी फ्रेंड है कैंग ने उसे का तुमारी इरिंग बहुत ही ब्यूटिफूल लग रही है ये सुनकर जूली को बहुत अच्छा लगता है आज किल कैंग इस होस्पिटल में बहुत जादा बोर हो रहा था तो खिटके से हमेशा पाहर देखता है सामने एक बड़ा सा घर था उसमें उसने देखा तो एक बहुत ही ब्यूटिफूल सी लड़की थी ये हमारी और एक मैन कारेटर है उसका नाम है जी है कैंग उसे देखकर बहुत इंट्रेस्टेड हो गया उससे सही से देखनी पा रहा था तो अपने फ्रेंड को कॉल लगा कर उससे एक स्कोप मंगा लेता है स्कोप मिलने के बाद कैंग हमेशा उसे देखने लग गया वो वंडर करता है कि उसका आवास कैसा है उसका नेचर कैसा है क्या उसका कोई बाफ्रेंड होगा उसे अपने मोबाइल पर एक मैसेज आया जो एक स्टेंजर से था वो उसे पुछता है कि तुम हो कौन स्टेंजर ने कहा मैं तुम्हारे पास के कैफे से ही बोल रहा हूँ कैंग को एक मैसेज़ बहुत ही कैजूल लगे एक दिन जब वो घर पर नज़र अगरा था फादर ने मदर को नीचे गिरा दिया इसके बाद मदर और जी आए उसके रूम में गए एक कुछ डिसकस कर रहे थे जिया फिर फिर से अपने फादर के पास आई उसके पास एक शार्ब अबजेक्ट था वो अपने फादर को मारने वाली थी तभी उस ओल्ड मैन ने कैंग स उसका स्कोप ले लिया कैंग क्या देख रहा है वो भी देखना जादा था कैंग जिया को प्रोटेक करने के लिए उस ओल्ड मैन से उसकोप ले ले लेता है इन दोनों में थोड़ा सा जगड़ा हो गया था जब उसने फिर से स्कोप से देखा तो जिया के फादर नीचे गि आया था कैंग के वास उसके नर्स उसका चेक अप करने के लिए वो गहती है तुम आगे के घर पर नजर रख रहे थे ओल्ड मैन ने मुझे बताया मैं समझ सकती हूँ आगे के घर में जो लड़की रहती है वो बहुत ही ब्यूटिफुल है नर्स के जाने के बाद कैंग ने फ किसे के साथ इंटिमेट हो रही है यह वही आदमी है जो नीचे का कॉफी शॉप चलाता है कैंग को ठीक लगने के बाद रात में फिर से उसने जिया के घर पर देखा जिया एक गसीटते गसीटते लेकर जा रही थी घर के पास के कंस्ट्रक्शन साइट में उसने इस बैक को काडा था है उसएफ है या नही है और्डर देते हो कै Moto से उसने बात की उसने जिया के बारे में उससे पूछा वो कहता है क्या तुम उस घर के लोगों को चांते हो मैंने सुना कि उनके घर में बहुत सारे जगड़े चलतेbal Mama कि इसके बारे में कुछ भी पता नहीं कैंग ज नर्स मान नहीं रही थी कैंग कहता है कि अगर मैं उस रूम में नहीं रह सकता तो मुझे हो हस्पिटल में रहना ही नहीं है वो फिर वहाँ से डिस्चार्ज ले लेता है और घर पर ही अराम करता है घर उपर भी जूली उसका ख्याल रख रही थी गरवर उसे एक mail मेलता है जिसमें लिखा है कि मुझे पता है कि तुम क्या कर रहे हो तुम danger में हो कैंग जिया को बहुत like करता है murder के बाव उजुद उसे protect करना चाता है अब इसके बाद थोड़ी दिन बीट कहे कैंग का plaster निकल चुका है वो फिर directly जिया के घर के बाहर याता है जिया आज अपने work के लिए ज़रा late हो चुकी थी तो उसे उसके घर का security card नीचे गिर गया ये कैंग ने देखा और ये लेकर वो घर के अंदर गुश गया घर में सारी चीज़े देखती हुए वो जिया के room में आया उसके room में map लगा था जिस जगा पर वो जाना चाहती है इसमें सारी जगा पर point करकर रखा है कैंग imagine करता है कैंग चाहता था कि जिया जिस भी place पर जाए वहास उसे post card भीजे देखते देखते ही जिया फिर से घर में वापस आगे वो और उसकी मदर एक दूसरे के साथ जगड रहे थे जिया बता रही थी कि मुझे इस तरकी की life नहीं जीनी पर उसकी मदर उसे force करती है अगली दिन कैंग फिर से जिया का पीछा करता है वो कैफे में गई और कैफे owner के पास रो रही थी इसके बाद वो जहाँ भी जाती है वो उसका पीछा करता है पीछा करते करते कैंग को face stranger से मैसेज आया इसमें लिखा था मुझे पता है कि तुम क्या कर रहे हो कैंग की जिया बर नज़र रखती हुए फोटो उसने निकाली हुई थी कैंग वंडर करता है कि हो कुन सकता है वो सब पर शक करने लग गया था इसके बाद वो जिया का पीछा करते हुए जहाँ पर वो काम करती है वहाँ पर पहुँच गया उसने नोटिस किया इस ओफिस में vacancy से वो हमेशा जिया के पास ही रहना चाता है उसे और भी जान लेना चाता है तो इसे वज़े से यहाँ पर apply कर देता है जॉब मिलने के बाद street पर जाकर अलग अलग लोगों के सर्वे लेने का उसका काम था यह submit करने के लिए जिया के पास आया जिया कहती कि तुमने बहुत ही कम सर्वेज लाए तो अब क्या था कैंग अगली दिन बहुत महिनत करता है उसने बहुत सारे सर्वेज लाए यह काम करते करते जिया के घर के कारपेट की वाशिंग जीज जगा पर हुई थी वो जगा उसने देखी यहाँ पर वो इंक्वारी करने वाला था तभी उसका फ्रेंड उसी मिल जाता है कैंग कहता है कि जुली को भी बुला लो कैफे में कैंग ने देखा कि उसके होस्पिटल की नर्स कैफे ओनर और उसके फ्रेंड भी थे वो इन्ही सब पर शक कर रहा था उसने फिर स्टेंजर को मैसेश किया कि तुम्हें सब गर क्यो रहे हो स्टेंजर का रिपला है कि मैं तुम्हें हेल्प करना चाता हो ये रिपला आने के बाद कैंग सब के फोन कहा है ये देख रहा था बाकी लोग काम कर रहे थे और उसके फ्रेंड्स की फोन ये टेबल पर थे इसका मतलब है स्टेंजर इन में से कोई भी हो नहीं सकता अगले दिन कैंग अपने काम पर स्टेश के पास बैठा हुआ था कमपनी की कुछ ओफिसर डिसकस कर रहे थे कि जिया के फादर आज कल कमपनी में आनी रहे कमपनी के नाम पर उन पर बहुत बड़ा लोन है सबको लगता है कि मेरे फादर की वज़े से मुझे जॉब मिला जिया उसे बता थी कि मेरे फादर सिब जरा बीमार है वो थोड़ी देर में वापस आ जाएंगे इसके बाद नेकसीन में जिया लंच कर रही थी तो कैंग उसके पास आ गया उसे बुझता है क्या कल रात तुम फ्री हो उसे एक अच्छे से रेस्टॉर्ण में लेकर जाना चाता है तब ही जिया की मदर वहाँ आ गई थी बहाँ जाकर जिया उसे बात करती है और फिर वो वापस आई वो कैंग के साथ डेट पर जाने के लिए मान गई थी जी आके जाने के बाद कैंग को मैसेज आया मर्डर के साथ मजे कर रहे हो ये दोनों एक साथ बेटे थे इसकी फोटो भी स्टेंजर ने उसे भेजी हुई थी कैंग जल्दी से काउंटर रपोशता है कि यहाँ पर कोन बेटा था उसे पता जला कि एक लड़की थी जो ग्लासेस पहन थी उसकी फ्रेंड जुली भी ग्लासेस लगाती है तो उसे लग रहा था कि शायद वही होगी वो उसे वीडियो कॉल लगाता है पर उसने देखा कि जुली अपने घर पर थी अगली दिन फिर जुली और कैंग ये दोनों डेट पर आये एक दूसरे से बात है करते है जुली ने का कि मैं इस वर्ड में अलग-अलग प्लेसेस घुमना चाहती हूँ कैंग जी जी इस प्लेसेस पर जाकर आया था इन सारे प्लेसेस के बारे में उसे बताता है मैं तुम्हें घर तक छोड़ देता हूँ उसे उसके स्टीट का भी नाम लिया था इस पर जुली बहुत ही सस्विशेस होकी वो कहती है तुम्हें मेरे बारे में बहुत सारी चीज़े बता है मैं कहा रहती हूँ मैंने इसके बारे में तुम्हें नहीं बताया था क्या इंकी चोरी पकड़ी के उसे अनेसली सब कुछ बताता है वो गहता है कि मेरा एक्सेडन्ट हुआ था मैं तुम्हारे घर के सामने के हस्पिटल में था मैं तुम्हें फर्स टाइम देखा तुम मुझे बहुत अच्छी लगी थी मैं तुम्हें बहुत ही इंटरेस्टेड हो गया मुझे जब पता चला कि तुम कहा पर काम करते हो तुम्हारे पास रह सको इसलिए मैंने वही पर जॉब ले लिया मैं तुम्हें बहुत लाइक करता हूँ यह सब सुनकर जुली ने उसे गले लगा लिया इन दोनों को हग करते हूँ जिया के मदर के बॉड़ी गार्शनी ने देख लिया वो बहुत जादा गुसा हो गए थे कैंग को वार्निंग देते हैं कि जिया से जरद दूर रहना वो कैंग को वार्निंग देते हैं कि जिया से दूर रहना अगली दिन कैंग जब काम पर गया तो जिया उसे कही भी नहीं मिलती उसका घर भी बन पड़ा था इसके बाद वो डारेक्ली कैफे ओनर से आकर बात करता है वो से कहता है कि मुझे पता है कि तुम और जिया फ्रेंड हो वो कोई स्टरबल में तुमें मुझे हेल्प करनी पड़ेगी कैफे ओनर ने का कि जिया को पता है क्यों मुझे कहा ढूंड सकती है अगर उसे मेरी जरूरत होती तुम मुझे ढूंड लेती एक कैफे उनर कैंग को वान करता है कि उसे ज़रा दूर हो तुम उसके लिए सही नहीं कैंग जिया से फिर से मिलना जाता था पर मिलने का कोई भी वे नहीं है तो फिर वो डारेकली कंस्ट्रक्शन साइट पर पहुचा ये कंस्ट्रक्शन साइट जिया आपने बेडरूम से देख सकती है तो यहाँ बर उसने एक साइन बना लिया पास जो कैफे है इस कैफे का इस साइन था फिर वो इस कैफे में जाकर रात बर वेट करता है बाहर बारिश होने लग गई थी यही बर वो खड़ा होकर वेट कर रहा था सुबा होने के बाद फाइनली जिया उसके पास आगी वो कहती कि तुम पागल हो रात बर वो ही बेटा था यह दोनों एक दुसरे को गले लगा लेते है जिया कहती कि अब उस घर में मैं नहीं रह सकती जिज भी जगावरे जाना जाते थे डारिक लिए उस जगावर निकल जाते कैंग जिया को एक बीच दिखाने के लिए लेकर आया ओगहता है जिस दिन मेरा एक्सिडन्ट हुआ था मैं इसी बीच पर आ रहा था मेरा एक्सिडन्ट नहीं होता तो मैं तुमसे नहीं मिलता वो गहता है तुमसे मिलने के लिए फिर से मेरा एक्सिडन्ट हो फिर भी वर्थिट होगा ये दोनों एक दूसरे के साथ बहुत एंज़ॉय करते है रात में होटेल में आकर इंटिमेट हो गए इसी तरीके से इनकी relationship डेवलोप होती गई अब एक मंद हो चुका है ये पूरा मंद होटेल में ही थे यहाँ से जाने के लिए कैंग जरा अफसेट था तो जिया कहती है क्यों ना हम और एक मंद रुख जाए कैंग इसके लिए excited हो जाता है होटेल का सारा बिल जिया ने पेग किया ये फिर से बहुत enjoy करते है एक दिन गुमते गुमते कैंग को एक बाइक बहुत पस्थन आई जिया और कैंग अपने रूम में थे कैंग उसके drawing बना रहा था जिया बुछती है तुम मेरी drawing क्यों बनाते हो कैंग ने का मुझे हर एक beautiful चीज़ की drawing करना अच्छा लगता है जिया फिर उसे नीचे लेकर गए वो इसमें कैंग के लिए वो बाइक बाइक कर ली थी वो इसके लिए बहुत ही excited हो गया यह दोनों फिर ride के लिए जाते है कैंग फिर wonder करता है कि जिया के पास इतने सारे बैसे आते कैसे है वो तो कोई भी credit card विगरा भी use नहीं कर रही जिया इस बात को पूरी तरीके से ignore कर देती है अब कैंग को फिर से stranger का message है इसमें लिखा था कि जल्दी से फिर से टाउन में वापस आ जाओ वरना जिया ने जो भी क्या है इसके बारे में सब को बता दूँगा कैंग इस stranger से मिलने के लिए city में पहुचा पर जिया के मदर के bodyguards उसे देख लेते है वो वहाँ से बागा पर bodyguard ने उसे पकड़ लिया था उसे बहुत मारते है उन्होंने उसे warning दी कि जया को फिर से वापस लेकर आओ वो वेचारा injured था तब ही उसके mobile पर एक वीडियो आता है ये वीडियो उस construction site का है और इस stranger उस construction site को खोद रहा था ताकि जया ने जो back गाड़ी थी हूँ बाहर आ जाए क्यांग भागते भागते जल्दी से वहाँ पर पहुँच गया पर इस stranger वहाँ से भाग जाता है क्यांग इस गड़े को भरने लग गया था पर construction worker ने नोटिस कर लिया यहाँ पर पुलीस वगरा भुलाय जाते यह गड़ा खुदने के बाद उसमें से एक डेड़ बेबी निकला क्यांग को इस बाद से बहुत बड़ा शौक लगता है इस सब की investigation हुई तो पुलीस को बता चला क्यों बेबी अल्रेड़ी डेड़ था आगे के hospital से बेबी का specimen चोरी हुआ था और यहां बड़ गाड दिया गया है जाओ यह सारी चीज़े figure out नहीं कर पाता वो फिर डारेक्ली हुआस्पिटल में बहुच गया नर्स पर बहुत ज़्यादा गुस्सा हो चुका था कहता है तुम्हें यह सब मेरे साथ कर क्यों रही हो क्या वो बेबी तुम नहीं गाड़ा था नर्स कहती कि मैंने कुछ भी नहीं किया है बेबी का specimen हॉस्पिटल से गायव हो चुका था जिया के फादर इस हॉस्पिटल की ओनर थे वो कहती है कि जिया के फादर ने इसके बारे में रिपोर्ट करने के लिए मना किया था कैंग ने नर्स को उसके साथ जो भी हो रहा है यह सारी चीज़े बताए नर्स कहती कि अगर तुमें लगता है कि जिस टेंजर ने तुमें मैसेज किया है वो और इस बेबी को चुराने वाला एक ही परसन है तो मुझे बताए कि वो कौन है सेकुरिटी फुटे से में पता चल गया था कि बेबी को किसने चुराया था डारेक्टर ने मुझे इसे रिपोर्ट करने से मना किया क्यूंकि उसकी डॉटर ही थी इस सुनने के बाद कैंग डारेक्ली जिया के पास बोचता है पर जिया के बाद जूली आई हुई थी उसके हाद में एसीड है जूली पूछती है कि अपने फादर को मारने के बाद तुमने बौडी का क्या किया जिया ने कहा कि उस बैग में बच्चों के खिलों ने थे जुली इस बात को मान दी नहीं तब ही वहाँ पर कैंग भोच चुगा था जिस टेंजर का कैंग को मैसेज आ रहा था ये जुली ही थी उसे कहती है तुम अपने आखों से जो भी देख रहे थे उस पर बिल्यू नहीं कर पा रहे थे मैं चाहती थी कि जिया के फादर की बॉड़ी मिलने के बाद तुम ये पता चल जाए कि जिया एक किलर है मैं तुमसे प्यार करती हूँ इसी वज़े से सब में नहीं किया कैंग figure out नहीं कर पात। कि उसने जो भी देखा था ये जुली को कैसे बता था जुली कहती है तुमने मैंने जो scope दिया उसे मैंने एक camera install कर दिया था उसके phone में भी उसने एक tracker लगा दिया है जुली भी हमेशा उसका पीछा कर दिया थी हमने मुवी में देखा था कि कैंग को जब शक आया था तो उसने जूली से डारेक्ली वीडियो कॉल पर बात की थी इसके इस्प्लेशन में जूली कहती है कि मेरा फ्रेंड ये सब करने में मुझे हेल्प कर रहा था इनके पास और एक मुबैल था इस वज़े से कैंग कुछ भी फिगर आउट नहीं कर पाया जूली का फ्रेंड भी हाबर पहुच जाता है उसे समझाने की कोशिश करता है वो भी उससे बहुत प्यार करता था कैंग को जूली की फिलिंस के बारें पता नहीं था इसके लिए उससे समझाने की कोशिश करती है कहती है तुम बहुत ही लखी हो तुम्हें मेरी तरह किसी पर भी डिपेंड रहने की जरूत नहीं है वो कहती है मैं सिर्फ कैंग का फायदा उठा रही थी मैं मेरी लाइफ से बोर हो चुकी थी तो मुझे कुछ चेंज चाहिए था जूली और भी ज़्यादा डिस्टर्ब होगी उसके हाथ में असीर था जो अपने आप पर वो डालने वाली थी जिया जल्दी सी उसे इसके हाथ से निकाल लेती है उसका खुद का हाथ भी थोड़ा सा बर्न हो गया था इसके बाद पुली स्कूल आया गया और जूली उनके साथ चली जाती है सब के जाने के बाद क्यांग जिया से बात करता है कहता है तुमने अपने फादर को मार डाला पर फिर भी मुझे इससे कुछ भी फरक नहीं बड़ता तुमसे प्यार करता हो और तुमारे साथ रहना जाता हो जिया कहती कि अभी अभी मैंने तुमारे बारे में जो भी कहा ये सब कुल चीजे सच थी मैं सिर्फ तुमारे यूज कर रही थी इसके बाद वो अपनी मदर के साथ गाड़ी में चली जाती है क्यांग उसी इस तरीके से जाने नहीं दे सकता था उसने भी उसका पीछा किया वो गाड़ी रोग नहीं रही थी तुम मोटर साइकल को आगे किया और अपना एक्सिडन्ट करवा दिया जिया उसके पास है कहती है यह सब तुम कर क्यों रहे हो गाड़ी से जिया के साथ उसके फादर में निकलते है फादर ने कहा तो इतने दिन तुम इसके साथ थी जिया कहती क्या मुझे हग नहीं कि मैं किसी से प्यार कर सको फादर जिया से गहते तुम जो जाओ वह कर सकती हूँ पर मैं चाहता हूँ कि तुम मेरे साथ चलो जिया कैंके पास ही रुकी उसरा जो हुआ था इसके बारे में जिया उसे बताती है वो गहती है एक्च्वल में वो आदमी मेरा फादर नहीं है मैं अगर उसके घर में रही, तो लोगों को शक होगा, इसलिए हमने उश स्टोरी बना दी है जिया और इस बिजनेसमेन की अलग रिलेशन है, यह बिजनेसमेन उसे बहुत सारे पैसे देता है, इसके बदले में जिया उसके साथ इंटिमेट होती है, उसके घर में रहती है पर उस बिजनसमैन ने कभी भी जिया का साथ नहीं छोड़ा उस रात कैंग जब स्कोप से नजर रग रहा था तभी ओल्ड मैन ने उसे उसकोप ले लिया था उतने टाइम में बिजनसमैन ने अपनी बिमारी की वज़े से खुन की उल्टिया की थी उसे कैंसर था इसके बाद उसका इलाज करने के लिए वो बिजनेसमैन वहाँ से चला गया था जिया बहुत ही डिस्टरब थी वो पहले ही अपने बेबी के लिए बहुत सारे खिलों ने लेकर आई थी तो सारे खिलों ने उसने बैग में डाले उसने अपने बेबी के सारे toys as a farewell पास के construction site में गाड़ दिया यही सारी चीज़े कैंग ने देखी थी वो गहती में मेरी life में सिर्फ change चाहती थी और फिर वो कैंग से मिली कैंग पूछता है क्या कभी तुमने मुझसे प्यार किया था जिया इस पर गुझ भी नहीं बोलती जिया ने decide क्या है कि बिजनेसमैन के साथ ही रहना चाहती है वो बैचार हार्ट ब्रोकन होकर वहाँ से चला क्या फिर से अपने college को continue करता है इसके बाद movie में directly 10 साल बीच चुके है वो फिर से जिया के घर के पास के cafe में ही आया जिया अब वहाँ नहीं रहती वो cafe owner को देखता है तो उसने अब nurse के साथ शादी कर ली थी यो दोनों बहुत ही खुष थे क्यांग ने उसे बात की जिया के बारे में बोचा cafe owner कहता है कि business man के last day में जिया ने उसका बहुत खैल रखा एक्शल में बिजनसमान को उसकी कमपनी में उसके पार्टनर ने धोका दिया था इसमें भी जिया ने उसे सपोर्ट किया ये केस वो बिजनसमान जीत गया बाद में उसकी डेथ हो की और जिया घर छोड़ कर चली की कैंग बुचता है कि अब वो कहा है कैफे उन्हेर ने उसे कहा कि वो अलग-अलग प्लेसेश घूमती रहती है हर जगा से तुम्हारी लिए एक पोस्ट कार्ट भेशती है उसे पता था कि कभी ना कभी तुम इस कैफे में वापस आओके है कैंग रियलाइस करता है यह 10 साल पहले उसकी एज कम थी उसकी एजूकेशन कम्पलीट नहीं थी जिया चाहती थी कि अपनी लाइफ में वो आगे जाए वो अब सक्सेस्फूल है और जिया की लोकेशन भी उसके पास है वो शूर था कि जब वो वहाँ जाएगा तो जिया उसका वेट कर रही होगी यह दोनों फाइनली एक दूसरे से मिल गए जिया हमेशा से उससे प्यार करती थी पर बिजनेसमैन बिमार था उसे इस तरीके से छोड़ कर वो नहीं जा सकती थी इसलिए उसने उसका खैल रखा क्यांग को भी अपनी लाइफ डेवलेप करने का एक अच्छा सा चांस उसने दिया इसके बाद यह दोनों फिर से मिले इसे के साथ इस मूवी के हैप्य इंडिंग हो जाती है अगर आपको एक्स्पिनेशन अच्छा लगा तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कर दीजेगा और बहुत सारी मूवीज लेकर आते रहतों तो प्लीज चानल को सब्सक्राइब कर दीजे और बेल नोटिवेशन आइकोन दोने मत भूलिएगा हम फिर से मिलेंगे और एक नेमूवी के साथ तब तके लिए थैंक्यू और आप अपने आपका ख्याल रखिये